Class tenth Balochistan Board, chapter name angle in a segment of a circle और इसकी Review-Exercise नंबर 12 को हम सॉल्व करेंगे, जिसका पहला क्वेश्चन है fill in the blanks. Part 1 में लिखा हुआ है the measure of a central angle of a minor arc of a circle is dash of the angle subtended by the corresponding major arc. यानी कि जो सेंट्रल एंगल होता है माइनर आर्क का एक सर्कल में, उसी सर्कल में रहते हुए अगर हम इसी जो माइनर आर्क के करस्पॉन्डिंग जो दूसरी मेजर आर्क है अगर उसका सरकम एंगल लें तो ये सेंट्रल एंगल उस सरकम एंगल से क्या होगा, डबल होगा। ठीक है, यानी यहाँ पर स्टेटमेंट में आएगा डबल, और ये बात हमने थ्योरम में प्रूफ कर रखी है। मैं डायग्राम भी यहाँ पे शेयर करता हूँ अभी आपसे। जी, जैसे आप ये देख रहे हैं एक सर्कल है। अब इसमें फ़र्ज़ करें कि ये सेंटर ओ है और इधर मैं एक आर्क ड्रॉ करता हूँ ए से लेके बी तक, ये है माइनर आर्क। अगर हम इस तरह से देखें ये माइनर है, यानी हाफ सर्कल से छोटी आर्क हो तो इसे हम माइनर आर्क कहते हैं। और अगर हम इस तरह से देखें ए सी बी, अगर इस आर्क को यूँ देखें तो ये ए बी जो आर्क है, ए सी बी मतलब इसको मैं कह रहा हूँ, ये हाफ सर्कल से बड़ी है, ये है मेजर आर्क। ठीक है, ये मेजर आर्क है। अब आप इसका सेंट्रल एंगल बनाएंगे माइनर आर्क का, तो उसके लिए इस आर्क के एंड पॉइंट्स को सेंटर ऑफ the circle से ज्वाइन कर देंगे। जबकि जो मेजर आर्क है उसका हमने सरकम एंगल बनाना है, तो हम उस आर्क पे रहते हुए, मेजर आर्क में रहते हुए दो कॉर्ड्स ड्रॉ कर देंगे, एक ए सी और एक बी सी। तो ये दोनों कॉर्ड्स जो एंगल बनाएंगे सरकमफ्रेंस पे, इसे हम कहते हैं कि ये सरकम एंगल है। ठीक है, ये मेजर आर्क का सरकम एंगल है और ये सेंट्रल एंगल है माइनर आर्क का, तो ये हमेशा इससे डबल होता है। यानी अगर ये एंगल फर्ज करें 25 डिग्री है तो ये एंगल जो होगा उससे डबल होगा, ये 50 डिग्री होगा। तो ये स्टेटमेंट में हमने बात समझी। अब नेक्स्ट पार्ट आपसे डिस्कस करता हूँ, पार्ट नंबर 2। पार्ट नंबर 2 में लिखा हुआ है any two angles in the same segment of a circle, यानी एक ही सेगमेंट में रहते हुए अगर आप कोई दो एंगल्स बनाते हैं एक ही सेगमेंट में रहते हुए सरकम एंगल्स, तो वो एंगल्स जो है of a circle are equal, वो हमेशा बराबर आएंगे। ठीक है, वो क्या आएंगे, इक्वल आएंगे। इसके बाद नेक्स्ट पार्ट है पार्ट नंबर 3, वो आपसे डिस्कस करता हूँ। इस पे लिखा हुआ है the angle, बल्कि इसको थोड़ा सा स्क्रीन के सामने लाते हैं जी। The angle in a semi circle is dash, यानी कि अगर एक हाफ सर्कल बनाया जाए, फ़र्ज़ करें अगर यहाँ पे मैं एक हाफ सर्कल बनाता हूँ, ये एक सर्कल है, इसका हाफ कर लेते हैं हम, इसको टू इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो हाफ सर्कल बन जाएगा। फ़र्ज़ करें ये एक हाफ सर्कल है जो कि डायमीटर की मदद से मैंने ड्रॉ किया, और ये इसके एंड पॉइंट्स आ गए हैं ए और बी।
अब हाफ सर्कल के अंदर बनने वाला एंगल हमेशा राइट एंगल होता है, यानी अगर मैं इस सर्कल के सरकमफ्रेंस में रहते हुए एक पॉइंट सेलेक्ट करूं और ए और बी पॉइंट को सी पॉइंट से ज्वाइन करूं तो ये एंगल एग्जैक्टली 90 डिग्री का बनता है, राइट एंगल बनता है। तो यहाँ हम जो फिलिंग दी ब्लैंक है उसमें लिखेंगे राइट, राइट एंगल, ठीक है। अब नेक्स्ट पार्ट जो है वो आपसे डिस्कस करता हूँ। नेक्स्ट पार्ट है कि a quadrilateral is called dash when a circle passes through its four vertices, यानी कि एक जो क्वाड्रिलेटरल है उसे हम क्या कहते हैं, साइक्लिक, साइक्लिक, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहेंगे जब उसके तीनों पॉइंट्स, सॉरी चारों पॉइंट्स से, चारों कोनों से या वर्टिसेस से एक सर्कल पास हो रहा हो, तो ऐसे क्वाड्रिलेटरल को हम साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल कहते हैं। यानी अगर मैं इसकी डायग्राम यहाँ बना के शेयर करूँ आपसे, जैसे आप देख सकते हैं ये एक सर्कल है और इसके अगर मैं इस पे चार पॉइंट्स ले लेता हूँ, इस सर्कल पे एक ए पॉइंट फर्ज कर लेते हैं, यहाँ पे बी कहीं पे ले लेते हैं पॉइंट, यहाँ पे सी और यहाँ पे चलें डी सेलेक्ट करते हैं। और अगर हम इनको एक तरतीब में ज्वाइन कर लेते हैं, ए को बी से, बी को सी से, सी को डी से और डी को ए से, इस तरह, तो ये देखें एक क्वाड्रिलेटरल बना है ए बी सी डी। इसे हम कहेंगे ये साइक्लिक, ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, ठीक है। तो इस तरह से जो ये फिल इन दी, मतलब फिल इन दी ब्लैंक था, एक ब्लैंक थी आई थी ये स्टेटमेंट हमारे पास, इसको हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट आपसे डिस्कस करता हूँ, पार्ट नंबर 5। इसकी स्टेटमेंट है the opposite angles of any quadrilateral inscribe in a circle are dash. यानी इसी डायग्राम की अगर मैं बात करूं, यानी इसको एक्सप्लेन करने के लिए जो डायग्राम मैंने अभी बनाई है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल की, बेसिकली ये इसी क्वाड्रिलेटरल की बात कर रहे हैं इस स्टेटमेंट में कि अगर एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल हो, यानी कि जैसे उन्होंने कहा कि the opposite angles of any quadrilateral inscribe in a circle, ये इस, इस मतलब इस क्वाड्रिलेटरल को इंस्क्राइब किया हुआ है एक सर्कल ने, ठीक है। तो इस पे जो बनने वाले एंगल्स हैं अपोजिट, ये वाला एंगल और ये एंगल, ये हमेशा सप्लीमेंट्री एंगल्स होते हैं, यानी इन दोनों का सम हमेशा 180 डिग्री आएगा। इसी तरह बी एंगल और डी एंगल, ये अपोजिट एंगल्स हैं एक दूसरे के, तो ये दोनों सप्लीमेंट्री एंगल्स होंगे। तो यहाँ फिल, फिलिंग दी ब्लैंक में जो वर्ड आना है वो आना है सप्लीमेंट्री का, सप्ली, सप्लीमेंट्री, ठीक है। तो इस तरीके से ये बात जो है वो हम अंडरस्टैंड कर सकते हैं।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, जिसकी स्टेटमेंट है चूज द करेक्ट आंसर, यानी कि क्वेश्चन नंबर टू के हर स्टेटमेंट के साथ चार चार पॉसिबल आंसर लिखे हुए हैं, उनमें से जो दुरुस्त आंसर होगा उसे हमने सेलेक्ट करना है। जैसे लिखा हुआ है कि a circle passes through the vertices of a right angle triangle X Y Z with X Z equal to four centimetre, Y Z three centimetre and angle Z equal to ninety degree. Radius of circle is dash. यानी कि अगर एक सर्कल जो है एक राइट एंगल ट्रायंगल के वर्टिसेस से पास हो रहा है, ठीक है, फर्ज करें कि मैं एक पहले स-, अ, यहाँ पे सर्कल की डायग्राम बनाता हूँ जी, जैसे ये सर्कल बना हुआ है, अब एक राइट एंगल ट्रायंगल जो कि इसके मतलब सर्कल जो है राइट एंगल ट्रायंगल के तीनों वर्टिसेस से पास हो रहा है, तो मैं इस तरीके से इसको चलें बना देता हूँ कि ये राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है, और ये उसके तीनों वर्टिसेस हैं, एक ए है एक बी है, अ, बल्कि एक्स वाई जी बनाना है, तो एक को एक्स एक को वाई को जी कहेंगे, और जी पे 90 का एंगल बन रहा है, यानी ये जो है 90 डिग्री है, ये कंफर्म है कि ये 90 है, और एक को एक्स कह लेते हैं एक को वाई कह लेते हैं, तो एक्स वाई जी इसी के से एक ट्रायंगल बनी हुई है। अब एक्स से जेड जो डिस्टेंस है वो, वो कह रहे हैं 4 सेंटीमीटर है, और वाई से जेड जो है वो 3 है। इसका मतलब चलें इसको एक्स कह देते हैं चूँकि ये बड़ी डिस्टेंस है, और इसको वाई कह देते हैं चूँकि वाई जेड ज़रा स्मॉल लेंथ है, तो नज़र भी आ जाए डायग्राम में कि वो स्मॉल है। तो ये इस तरीके से एक्स जेड जो है वो 4 सेंटीमीटर और वाई जेड जो है वो 3 सेंटीमीटर। तो हमने, अ, ये बताना है कि सर्कल का रेडियस क्या होगा, यानी पहले एक्स वाई फाइंड करेंगे जो कि डायमीटर है और जो कि हाइपोटेन्यूज भी है, ठीक है, जो कि हाइपोटेन्यूज भी है राइट एंगल ट्रायंगल का। तो इस पे हम यूज़ करेंगे पाइथागोरस थ्योरम, जिसके हिसाब मुताबिक राइट एंगल ट्रायंगल में हाइपोटेन्यूज साइड का जो स्क्वायर होता है वो बराबर होता है base side square plus perpendicular side squares के सम के बराबर, ठीक है। तो इनमें इनकी वैल्यूज पुट करते हैं, ये तो एक्स वाई है, बेस की वैल्यू है 3, 3 का स्क्वायर लेंगे और परपेंडिकुलर 4 है, 4 का स्क्वायर लेंगे, दोनों का सम करते हैं नाइन प्लस सिक्सटीन ये 25 आता है, और अंडर रूट लेंगे तो एक्स वाई की लेंथ आ जाएगी, ए, अंडर रूट 25, जो कि बनती है कितनी, 5। तो एक्स वाई की लेंथ कितनी आ गई, 5 सेंटीमीटर, यानी कि डायमीटर की लेंथ आ गई 5 सेंटीमीटर। अब इसका हाफ अगर कर दिया जाए तो रेडियस आता है, चूँकि डा-, रेडियस डायमीटर का क्या होता है, हाफ होता है। डायमीटर की लेंथ को अगर 2 पे डिवाइड कर दिया जाए तो रेडियस आता है, तो 5 का हाफ होता है 2.5। तो बी ऑप्शन जो होगा बिल्कुल हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा, यानी कि लेंथ जो होगी रेडियस की वो 2.5 सेंटीमीटर होगी। नेक्स्ट पार्ट आपसे डिस्कस करता हूँ जी। अ, पार्ट नंबर अगर 2 को देखा जाए, इसमें लिखा हुआ है the angle in a segment greater than a semi circle is dash, यानी कि अगर एक सेगमेंट जो है उसके अंदर जो एंगल है वो ग्रेटर हो सेमी सर्कल के एंगल से, ठीक है। यानी सेमी सर्कल का जो एंगल होता है इन अ, इन अ सर्कल या इन अ सरकमफ्रेंस, जो सेमी सर्कल अपना सरकम एंगल बनाती है वो होता है 90 डिग्री का, ठीक है। तो अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये एंगल जो ग्रेटर है, ऐसी आर्क जो कि या ऐसी सेगमेंट जो कि सेमी सर्कल से बड़ी है, उसका जो सरकम एंगल होता है वो हमेशा एक्यूट एंगल होता है, यानी लेस देन राइट एंगल होगा। ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा, यानी कि लेस देन, अ, जो है वो राइट एंगल 90 डिग्री से छोटा होगा। विद इन ब्रैकेट में इसे एक्यूट भी लिख देता हूँ ताकि ये बात हमें याद रहे कि ये एक्यूट एंगल होते हैं, ठीक है। इसको हमने ऑलरेडी कंसेप्ट वीडियो में जो इसका कंसेप्ट लेक्चर था उसमें डिस्कस किया हुआ इस बात को। नेक्स्ट पार्ट जो है पार्ट नंबर 3 वो आपसे डिस्कस करता हूँ। इसमें अगर आप देखें तो एक डायग्राम गिवन है हमें। इस डायग्राम में जो एक सर्कल है, इस सर्कल में हमने कहा कि ये जो पॉइंट ओ है ये इसका सेंटर है, ठीक है। अब एक पी क्यू आर्क हमें नज़र आ रही है इस तरीके से, ये माइनर आर्क है, ये क्या है जी, माइनर आर्क है। जबकि अगर हम पी आर क्यू या पी आर एस क्यू अगर इस आर्क को देखें तो ये एक मेजर आर्क है, ठीक है। ये क्या है, मेजर आर्क है। अब वो ये बात करें कि इन द फिगर एंगल 1 जो है, ये वाला एंगल जो 1 है, ये वो कह रहे हैं अगर 100 डिग्री हो, ठीक है, सेंट्रल एंगल माइनर आर्क का, यानी ये कितना हो, 100 डिग्री हो अगर, ठीक है, 100 डिग्री हो, then the measure angle 2, यानी जो इसके कोरस्पॉन्डिंग ये जो मेजर आर्क है उसका ये सरकम एंगल जो 2 है और जो एंगल 3, एक तो ये बात कि आपस में बराबर होंगे और ये इसके हाफ लेंथ के बराबर होंगे, यानी कि ये, ये भी 50 डिग्री का होगा, 100 का हाफ, और ये भी 50 डिग्री के बराबर होगा, ठीक है। ये दोनों 50-50 डिग्री के बराबर होंगे, क्योंकि ये हमने, अ, बात जो है फर्स्ट जो क्वेश्चन था उसमें भी पढ़ी थी और इसके कंसेप्ट वीडियो में भी ऑलरेडी इस बात को हम अंडरस्टैंड कर चुके हैं। इसलिए ऑप्शन सी जो होगा बिल्कुल हमारा बेस्ट ऑप्शन होगा, ऑप्शन सी को हम मार्क कर देंगे। इससे नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ रहा है पार्ट नंबर 4, अ, वो आपसे डिस्कस करता हूँ। पार्ट नंबर 4 में अगर आप देखें तो इसमें लिखा हुआ है in the figure O is the centre of the circle. ये आप सर्कल की डायग्राम देख रहे हैं जिसका सेंटर ओ है, O is the centre of the circle, then angle mark U will be, यानी ये जो यू एंगल है अगर आप देखें तो ये यू एंगल ये जो पी आर आर्क है, माइनर आर्क है, ये बना रही है, ठीक है। ये माइनर आर्क है, ऐसी आर्क जो हाफ सर्कल से छोटी उसे हम माइनर आर्क कहते हैं। तो पी आर एक माइनर आर्क है, ये बना रही है यू एंगल। हमने ये बताना है कि, अ, जो, अ, ये एंगल है ये कितना है, ठीक है। अब आप ये देखें कि ये जो पी क्यू है ये बेसिकली क्या है, डायामीटर है। ये क्या है, डायमीटर है। और डायमीटर हमेशा जो सरकम एंगल बनाता है वो कितने डिग्री का बनाता है? वो 90 डिग्री का बनाता है। इसका मतलब कि अगर हम अगर हम इस तरीके से P को R से ज्वाइन कर लें, P को R से, और ये मतलब एक सेमी सर्कल हमें शेप नज़र आ रही है एक सेमी सर्कल की, तो पी आर क्यू ये जो एंगल होगा ये कितने डिग्री का होगा? ये 90 डिग्री का एंगल होगा, ठीक है। एक तो ये बात हमें यहाँ पे जो है वो अंडरस्टैंड हो रही है। इसमें एक कंडीशन ये भी है, ये क्वेश्चन का पार्ट है कि जितना डिस्टेंस P से R है वो बराबर है उतना ही R से Q distance के, यानी ये और ये दोनों साइड्स आपस में बराबर है। अब ये एंगल हमने प्रूव किया है कि ये 90 का बनेगा, और इसका मतलब कि ये एंगल जो होंगे 45, P का भी 45 एंगल होगा और Q भी 45 डिग्री एंगल होगा। फिर अगर हम इस ट्राइंगल को कंसीडर करते हैं, ये जो ट्राइंगल हमारे सामने बनी हुई है ट्राइंगल क्यू ओ आर, अगर हम इस ट्राइंगल क्यू ओ आर को सिलेक्ट करते हैं तो इसमें हम ये बात नोट कर रहे हैं कि ये एंगल 45 डिग्री का है, ठीक है, और ये दोनों साइड्स आपस में बराबर हैं, ठीक है, चूँकि ओ आर और ओ, ओ आर और क्यू आर ये दोनों क्या हैं, ये दोनों आ, मतलब जो है इक्वल, बल्कि सॉरी ये स, ये ये दो साइड्स आपस में इक्वल हैं, ठीक है। इसको हम इस तरीके से कह देते हैं कि जितनी ये ओ से लेकर आर तक डिस्टेंस है उतना ही ओ से लेकर क्यू तक डिस्टेंस है, चूँकि ये दोनों radii of the same circle हैं। इसका मतलब अगर ये एंगल 45 डिग्री बना है तो इसके सामने वाला ये एंगल भी 45 डिग्री बनेगा, तो फिर ये एंगल जो बनेगा ये कितना बनेगा, 90 डिग्री। यानी हम ये बात कह सकते हैं कि जो मेजर एंगल क्यू ओ आर है वो 90 डिग्री है, ठीक है। अब हमने जो you angle find करना है, एंगल you basically angle अगर हम देखें तो एंगल पी ओ आर है, ठीक है, ये यू के बराबर है। और हम इस डायग्राम में देख रहे हैं कि measure angle P O R plus measure angle Q O R, ये दोनों सप्लीमेंट्री एंगल है, यानी इन दोनों का सम 180 डिग्री के बराबर है, ठीक है। तो अगर हम इसको यू कह रहे हैं और ये एंगल 90 डिग्री का है, ये उधर आकर 180 में से माइनस हो जाएगा 90, तो यू एंगल 180 डिग्री माइनस 90 डिग्री आ जाएगा, यानी कि यू की जो वैल्यू आ रही है यू एंगल की वो 90 डिग्री आ रही है। तो इस लिहाज से जो ऑप्शन सी होगा इस पार्ट का, ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन होगा, इसे हम मार्क कर देंगे। अब नेक्स्ट जो क्वेश्चन आ रहा है इसको डिस्कस करता हूँ आपसे, पार्ट नंबर फाइव। जी, अगर पार्ट नंबर फाइव को देखें तो इसमें हम ये बात नोट कर रहे हैं कि क्या लिखा हुआ है, एक सर्कल है जिसका सेंटर ओ है, O is the centre of the circle, then angle Y is, हमने एंगल वाई फाइंड करना है कि ये एंगल वाई क्या होगा, ठीक है। अब इसकी वर्किंग मैं आपसे शेयर करता हूँ कि वाई एंगल क्या होगा। देखें, हमें बताया कि ओ से ए और ओ से सी क्या है, ये दोनों radius of the same circle है, ठीक है। यानी जितना एंगल वाई होगा उतना ही ये एंगल भी होगा, ये एंगल भी उतना ही होगा, ठीक है। अब एक तो ये बात हमें क्लियर हो रही है इस डायग्राम को देखते हुए, प्लस इसमें ये भी एक मिसिंग बात है कि ये जो कॉर्ड की लेंथ है ये इस रेडियस के बराबर, यानी ये जो ट्राइंगल हमें नज़र आ रही है ये एक इक्विलेटरल ट्राइंगल है। इक्विलेटरल ट्राइंगल वो होती है जिसकी तीनों साइड्स आपस में बराबर हों, तो इसका मतलब कि इसका जो ये सेंट्रल एंगल होगा ये लाजमी 60 डिग्री का होगा, चूँकि इक्विलेटरल ट्राइंगल के हर कॉर्नर एंगल या हर इंटरनल एंगल जो ट्राइंगल का होता है वो इक्वी एंगुलर होता है और वो 60 डिग्री का होता है, मतलब इस ट्राइंगल को हम इक्वी एंगुलर ट्राइंगल कहते हैं। अब इस एंगल का जो सप्लीमेंट्री एंगल है ये, ये आ जाएगा 120 डिग्री, ठीक है। तो अगर हम इस ट्राइंगल को देखें, जो ट्राइंगल हमें नज़र आ रही है ट्राइंगल ए ओ सी, इसमें एंगल वाई, चूँकि ये एक आइसोसेलेस ट्राइंगल है और इसमें ये एंगल 120 डिग्री का है, तो हम अगर एंगल, अ, वाई फाइंड करना चाह रहे हैं, ठीक है, तो एंगल वाई फाइंड करने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें, हमें पता है कि जो 180 का सप्ली, 120 का सप्लीमेंट्री एंगल है उसको हम 2 पर डिवाइड करके वाई फाइंड कर सकते हैं, चूँकि वाई दो दफ़ा यहाँ पे रिपीट हो रहा है। तो 180 में से अगर 120 माइनस करें तो आता है 60, और 60 का अगर हाफ कर दिया जाए तो ये आता है 30 डिग्री। तो इसका मतलब जो ऑप्शन नंबर ए है वो हमारा बिल्कुल बेस्ट ऑप्शन होगा इस क्वेश्चन के लिहाज से, जो इसकी अंदर, अ, हमें गिवन बताई गई थी कंडीशन उसके तहत रहते हुए। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन और ये एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट होती है।